इसको जहाँ पढ़ना होगा, मैं आज पूरी मीडिया के सामने बोल रहा हूँ, क्या लगेगा? पचास लाख, साठ लाख, एक करोड़, दो करोड़, पाँच करोड़।
तब तब लोग खेसारी लाल यादव को ढोंगी कहते हैं और ये कहते हैं कि खेसारी हमेशा इस बात का दिखावा करते हैं, ढोंग करते हैं कि वो गरीब थे और उन्होंने गरीबी की वजह से अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाई। बिहार बोर्ड की जो थर्ड टॉपर है वो खेसारी लाल यादव के जिला की है, खेसारी लाल यादव के पंचायत की है।
पिताजी ना टैक्सी चालक हैं, भाई तो स्टार है ना, काम खत्म।
खेसारी लाल यादव उस लड़की के घर जाते हैं, उस लड़की के परिवार वालों से मिलते हैं, उस लड़की से मिलते हैं और उस लड़की को बिहार टॉप करने की खेसारी बधाई देते हैं। आज मैं जिस घर में खड़ा हूँ, इस घर में मैंने चार से पाँच साल दूध बेचे हैं और मुझे नहीं पता था कि मेरे दूध का अंश इस घर में भी है। देखिए, खेसारी लाल यादव जब जब इस बात को कहते हैं कि हम पैसे की अभाव में शिक्षा नहीं ले पाए, मेरे पिताजी के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो हमको अच्छी शिक्षा दे पाते, इसलिए मैं पैसे के अभाव में नहीं पढ़ पाया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो भी बच्चे पैसे के अभाव में अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाते हैं, उन बच्चों को मैं ज़्यादा से ज़्यादा मदद कर पाऊँ। तब तब लोग खेसारी लाल यादव को ढोंगी कहते हैं और ये कहते हैं कि खेसारी हमेशा इस बात का दिखावा करते हैं, ढोंग करते हैं कि वो गरीब थे और उन्होंने गरीबी की वजह से अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाई। लेकिन हम आपको आज की इस वीडियो में एक ऐसी वाक्य बताने वाले हैं जिसको सुनने के बाद आपको भी लगेगा कि वाकई खेसारी लाल यादव को गरीबी का एहसास है और खेसारी इस दर्द को समझ पाते हैं कि पैसे के अभाव में किसी चीज की कमी रह जाना किसको कहते हैं। दरअसल होता यह है कि बिहार बोर्ड का रिजल्ट आता है और बिहार बोर्ड की एक टॉपर है जिसका नाम है पलक कुमारी और खेसारी लाल यादव को उनके लोगों के माध्यम से ये पता चलता है कि बिहार बोर्ड की जो थर्ड टॉपर है वो खेसारी लाल यादव के जिला की है, खेसारी लाल यादव के पंचायत की है। और जब खेसारी लाल यादव को पता चलता है कि उस लड़की का गांव वही है जिस गांव में खेसारी लाल यादव रहते हैं, तब खेसारी लाल यादव की खुशी का ठिकाना नहीं रहता है। आपको बता दें कि खेसारी लाल यादव उस लड़की के घर जाते हैं, उस लड़की के परिवार वालों से मिलते हैं, उस लड़की से मिलते हैं और उस लड़की को बिहार टॉप करने की खेसारी बधाई देते हैं। इतना ही नहीं, खेसारी यहीं पर नहीं रुकते। खेसारी को जब खेसारी जब वहां पहुंचते हैं तो उनको देखने के लिए, उनको कवर करने के लिए तमाम मीडिया कर्मी पहुंचते हैं और उन तमाम लोगों से बातचीत के दौरान खेसारी लाल यादव बताते हैं कि आज मैं जिस घर में खड़ा हूँ, इस घर में मैंने चार से पाँच साल दूध बेचे हैं और मुझे नहीं पता था कि मेरे दूध का अंश इस घर में भी है। यानी पलक कुमारी जिस घर में हैं, वो जिस घर की हैं, उस घर में खेसारी लाल यादव ने तीन चार साल तक अपनी गरीबी के दिनों में दूध बेचा था और उसी घर की लड़की पलक कुमारी टॉप करती हैं।
और पलक कुमारी के टॉप करने से ना सिर्फ खेसारी लाल यादव खुश होते हैं, बल्कि उनके जिले के, उनके पंचायत के, उनके गांव के वो तमाम लोग खुश होते हैं और बधाई देते हैं कि पलक कुमारी ने न सिर्फ अपने पंचायत, अपने जिले का नाम रोशन किया है, बल्कि पूरे बिहार का नाम रोशन किया है। आपको बता दें कि खेसारी लाल यादव पलक कुमारी को बधाई तो देते ही हैं, इसके अलावा वो डेल का एक लैपटॉप गिफ्ट करते हैं और उनको आश्वासन देते हैं कि बेटा हम तुम्हारे भाई हैं, तुम मेरी बहन हो, तुमको आगे भविष्य में किसी भी चीज़ की ज़रूरत होगी तो तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए हमेशा तैयार है। खेसारी लाल यादव से पूछा जाता है कि आप पलक कुमारी का किस प्रकार से मदद करिएगा, आप पलक कुमारी के लिए क्या कुछ सहयोग करिएगा, तो खेसारी लाल यादव ने कहा कि देखिए हम तो पैसे के अभाव में नहीं पढ़ पाए, लेकिन हम ये नहीं चाहते हैं कि इस गांव का कोई भी बच्चा या बच्ची पैसे के अभाव में शिक्षा से दूर रहे। इसलिए मैं वादा करता हूं कि इस लड़की को यानी पलक कुमारी को जो कुछ भी करने का मन होगा, वो भविष्य में आगे जो भी पढ़ाई पढ़ना चाहती है, बारहवीं करना चाहती है, ग्रेजुएशन करना चाहती है, प्रशासनिक कोई पद की तैयारी करनी चाहती है, I S B C S बनना चाहती है, तो उसके लिए मैं हमेशा खड़ा हूँ। पलक को जब भी लाख करोड़ रुपए की ज़रूरत होगी उसका भाई उसके लिए तैयार है। और अगर मेरे पास पैसे नहीं होते हैं, मैं उस लायक नहीं रहूँगा, मैं असक्षम रहूँगा, तो इस गांव में ऐसे बहुत सारे मेरे भाई, चाचा, दादा हैं जो इतने कैपेबल है कि पलक को आईएएस बनाकर रहेंगे। खेसारी लाल यादव ने कहा कि पलक ने न सिर्फ मेरे ज़िले का नाम रोशन किया और न सिर्फ आ, अपने पंचायत का नाम रोशन किया है, बल्कि पलक ने पूरे बिहार को रिप्रेजेंट किया है, पलक ने पूरे बिहार का नाम रोशन किया है। ऐसे में पलक को खेसारी लाल यादव और इस गांव के तमाम लोगों की तरफ से ढेर सारी बधाई तो मिलती ही है, लेकिन इस लड़की को जो भी बनने का मन होगा उसका पूरा खर्चा खेसारी लाल यादव उठाएंगे। और खेसारी लाल यादव ने पलक के परिजनों से ये भी कहा कि मैं बहुत ज़्यादा व्यस्त रहता हूँ, यहाँ से जाने के बाद मैं अपने फिल्मों और गानों में बिजी हो जाऊँगा, इसलिए आ, आप लोग हमको इन्फॉर्म करते रहिएगा। इस लड़की की जो भी पढ़ाई करने की इच्छा है, जो कुछ भी करने की इच्छा है, वो मुझे जानकारी में दे दीजिएगा, मैं उसके अनुसार इस लड़की का पूरा खर्चा देख लूँगा। और ये देखने के बाद सच में लगता है कि खेसारी लाल यादव सिर्फ कहते नहीं हैं, बल्कि वो जो कहते हैं वो करते भी हैं। खेसारी लाल यादव ने कहा कि लोग बेटियों को गर्भ में मार देते हैं, लेकिन मैं कहता हूं कि अलग अगर पलक जैसी लड़की होनी हो तो मुझे एक साथ पंद्रह पंद्रह लड़की हो जाए, मुझे कोई दिक्कत नहीं होगा। इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।